हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Microsoft store error window 11 में कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। इसको फिक्स करने के लिए बहुत सा तरीका है, इनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको फिक्स करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप करना है W S R E S E T, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं, ऑटोमेटिक ये रीसेट हो जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे ये माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं प्रॉपर तरीका से ये ओपन हो चुका है। इसके बाद अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में यहाँ पे सिस्टम टैब सेलेक्ट नहीं होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक करके सिस्टम टैब आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अदर ट्रबल शूट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो स्टोर ऐप। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से प्रॉब्लम को डिटेक्ट करना शुरू कर देगा और ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके उसको फिक्स कर देगा। इसके बाद ये विंडो आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो भी प्रॉब्लम दिखेगा यहाँ पे उसको ट्रबल शूट कर देगा, उसको ऑटोमेटिक फिक्स कर देगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में ऐप दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही दिख जाएगा ऐप एंड फीचर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐप लिस्ट के नीचे आपको ऐप सर्च करने के लिए दिख जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है स्टोरेज, स्टोरेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा माइक्रोसॉफ्ट स्टोरेज। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे एडवांस ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्कोर डन करना है। स्कोर डन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा रीसेट के नीचे, यहाँ पे आपको repair करने के लिए तो आपको क्या करना है, इस repair के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये repair होना शुरू हो जाएगा। repair कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे ये टिक मार्क लग जाएगा, इसका मतलब ये repair हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीसेट दिख जाएगा, या तो आपको क्या करना है रीसेट कर लेना है। यहाँ पे रीसेट करने के लिए इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रीसेट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रीसेट होना शुरू हो जाएगा। रीसेट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे भी ये टिक मार्क लग जाएगा, इसका मतलब ये रीसेट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है।
अब आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है पावर सेल। पावर सेल टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से पावर सेल ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहां पे आपको ये कमांड दिख जाएगा, उस कमांड को आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इस कमांड को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा, इसके बाद एडिट पे जाइएगा, इसके बाद यहाँ पे आप पेस्ट पे क्लिक करके इस कमांड को आप पेस्ट कर सकते हैं। या नहीं तो दूसरा तरीका, शॉर्टकट तरीका बताता हूँ आपको। इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे खाली जगह दिख रहा है, इसके जगह आपको माउस का कर्सर रखना है। इसके बाद माउस का राइट बटन आप प्रेस कीजिएगा तो भी इस तरह से कमांड पेस्ट हो जाएगा। दोनों तरीके में से किसी एक तरीके से इस कमांड को यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद ये reinstall हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना है एग्जिट, इसके बाद इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे ये कमांड बंद हो जाएगा, यानी ये विंडो क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च करके आपको ओपन कर लेना है। अब आप यहाँ पे ओपन करके चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। आप देख रहे हैं ये प्रॉपर तरीका से काम कर रहे हैं। तो इस तरह से भी आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं।
क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है सीएमडी, सीएमडी टाइप करते हैं यहाँ पे आपको कमांड प्रॉम्प्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है एस एफ सी, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है, इसके बाद बैक स्लैश, इसके बाद स्कैन नाउ, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। बाकी ये कमांड आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस कमांड को कॉपी कर लीजिएगा, यहाँ पे आकर पेस्ट कर लीजिएगा तो भी इस तरह से ये कमांड यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं ये कमांड रन हो जाएगा।
हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आके ये कमांड रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। आपको सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर लेना है।
अब आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे आप ओपन करके चेक कर लीजिएगा। आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। अभी आप देख रहे हैं प्रॉपर तरीके से ये काम कर रहे हैं। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.